हेलो जी, मैं हूँ सुनीता और आप देख रहे हैं Sunita Da Corner. तो आज हम बात करते हैं इस खूबसूरत पौधे snake plant के बारे में, जिसके पत्तों की शेप देखिए आप, बिल्कुल ही सांप की जैसी लगती है। अंधेरे में अगर इसका पत्ता कहीं गिरा हो तो लगे कि सांप ही पड़ा हुआ है। वैसे इसका ऑफिशियल नेम है मदर इन लॉ टंग। पता नहीं मदर इन लॉ टंग क्यों बोलते हैं, कि सासू माँ की जुबान इतनी लंबी थोड़ी ना होती है। <laughs> मैंने जब बालकनी गार्डन बनाना शुरू किया तो सबसे पहले मैं यही पौधा लेके आई थी, और ये पौधा आराम से पत्ते से कटिंग से लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। मैंने दो पत्तों से ही इतने सारे पौधे बना लिए हैं। ये देखिए, ये इसका ऊपर तक लगता ही है सांप जैसा, ये देखिए। लेकिन ये बहुत ही इजी टू ग्रो है, इसके लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता, बस आप लगाओ और छोड़ दो, ये अपने आप ही पत्ते से निकलते रहते हैं इसमें से। ये मैंने आपको दिखाने के लिए ये देखिए पत्ते काट के कप में डाले हुए थे और ये पंद्रह दिन के बीच में जड़ें आ गई। ये देखिए इसकी, मैं अब इसको पॉट में लगा दूँगी तो ये नया पौधा तैयार हो जाएगा। लेकिन ये थोड़ी स्लो ग्रोथ वाले पौधे हैं। इस पौधे को सूरज की अगर सीधी रोशनी नहीं तो कम से कम इनडायरेक्ट लाइट ज़रूर मिले, या गर्मी, सूरज की गर्मी मिले, ऐसी जगह हो जहाँ सूरज की गर्मी आती हो। लेकिन अगर बिल्कुल लाइट ना मिले तो ये पौधे भी सड़ जाते हैं और मर जाते हैं, क्योंकि हर पौधे को सूरज की रोशनी चाहिए। कई लोग बताते हैं कि कमरे के अंदर रखो तो चल जाते हैं, लेकिन नहीं चलते। मैंने रख के देखा था, मेरा पौधा सड़ गया था और बिल्कुल मर गया था। जैसे हमें जीने के लिए सूरज की रोशनी चाहिए, वैसे पेड़ पौधों को भी चाहिए, तभी ये चलते हैं, नहीं तो ये मर जाते हैं बिना रोशनी के। तो चलिए इसको कैसे लगाते हैं वो बताती हूँ। ये देखिए, ये मेरे पास मिट्टी का पॉट है और ये जो मेरे पास मिट्टी है इसके बीच में मैं सैंड मिलाऊंगी। ये देखिए, सैंड इसलिए मिलानी है कि पानी के ड्रेनेज सिस्टम ठीक ठाक रहे, पानी जब हम डालें तो फटाफट निकल जाए, क्योंकि इसको पानी इसके बीच में खड़ा रहेगा तो इसकी जड़ें जल जाएंगी। तो चलिए, हम ये मैंने मिला के रखा है इसके बीच में, और गमले के बीच में हम लोग मिट्टी को डालते हैं। देखिए मिट्टी तैयार है हमारी। गमले में नीचे ठीकरी ज़रूर रखेंगे ताकि मिट्टी ना बह जाए। तो ये देखिए, मिट्टी को अच्छे से मिक्स करके खाद, सैंड और मिट्टी को मिलाएंगे। देखिए इसके, ये देखिए छेद होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पानी का ड्रेनेज सिस्टम ख़राब रहेगा और ये पौधे जल जाएंगे। इस, इस पॉट में पानी रुकना नहीं चाहिए। इन पौधों की जड़ें ज़्यादा लंबी नहीं होती हैं, बस छोटी-छोटी जड़ें होती हैं और जितना पानी इनको चाहिए फटाफट ये सोख लेते हैं और बाकी का पानी फिर निकल जाए नीचे। हम मिट्टी को अच्छे से दबा देंगे ताकि जड़ें ना ख़राब हों। ये देखिए, मैं इसमें ये वाला पौधा लगाऊंगी। इसके नए नए साइडों से शूट निकलने शुरू हो जाएंगे। पौधा डालने के बाद अच्छी तरह से मिट्टी को दबा देना चाहिए तारों, चारों तरफ से, ताकि पौधा हिले ना, सीधा खड़ा रहे। देखिए अच्छे से इसको दबा के, और इसमें, इसमें छेद नहीं रहने चाहिए। अच्छे से दबा दें हाथ से थपथपा के इसको, मिट्टी को, ताकि इसमें हवा ना पास हो। ये देखिए, ये बहुत ही सुंदर पौधे हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। मैं ये एक छोटे वाले में ये इसमें हमेशा बताती हूँ कि ये मैं पोचे का टुकड़ा डाल देती हूँ ताकि मिट्टी ना बह जाए। ये देखिए, आप एक बार एक पौधा घर पे ले आएंगे तो या सही किसी फ्रेंड से ले लीजिए और अपना ये आगे से आगे, ये आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं, एक से दो, दो से चार हो जाते हैं। आप अपनी फ्रेंड्स को भी दे सकते हैं और बहुत ही अच्छा पौधा है, नासा द्वारा प्रमाणित है, पोल्यूशन दूर करता है, गंदी गैस को सोख लेता है सारे। लेकिन अगर आप अंदर रखना चाहते हैं तो इसको आप फिर दो सेट बनाएं, एक अंदर रखें फिर उसको बाहर करें, दूसरा सेट अंदर रखें। तो इसी तरीके से ये पौधे फिर कामयाब होते हैं। अगर आप सोचो कि आपने अंदर रख के भूल गए आप, तो फिर पौधे मर जाते हैं। ये इनको पंद्रह दिन में कम से कम बाहर रखें, और जब बाहर रखें तो रात को बाहर निकालें इसको और फिर इसको अंदर बाहर करते रहें। मेरे घर में ये कम से कम पाँच छः साल, छः साल से भी ज़्यादा हो गए हैं। मैं जो पहले दो पत्ते लेके आई थी उससे मैंने पता नहीं कितने बनाए हैं। बाद में हम नीचे माली को दे देते हैं उठा के कि चल भाई तुम नीचे लगा दो। तो बहुत ही सुंदर पौधे हैं, दो शेड में है, एक साइड से पीली पत्ती वाला और एक बिल्कुल ग्रीन में है थोड़ा शेड। तो ये आप भी लगाएं, अपने फ्रेंड्स को भी दें। देखने में भी खूबसूरत लगते हैं, सीधे सीधे बढ़ते हैं, फिर साइडों से शूट भी निकलते हैं इनके। तो ये बहुत ही प्यारे हैं पौधे हैं। पहले तो मैं सोचती थी क्या है इसमें, कोई फूल नहीं आता, कुछ नहीं आता, तो लेकिन अब जब से लगाना शुरू किया है तब से बहुत अच्छा लगता है रखा हुआ घर पे, बहुत ही सुंदर लगता है। और मुझे लगता है कि हमें अपने फ्रेंड्स को भी पौधे गिफ्ट करने चाहिए किसी ओकेजन पे। एक बहुत ही अच्छी शुरुआत है अगर कोई करे तो, कि चलो पोल्यूशन को कम करते हैं पौधे घरों के अंदर, अच्छे भी लगते हैं रखे हुए। तो अगर हम ये काम करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो आप मेरे इस वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें। Thank you so much.